Hello everyone, welcome to Shameem's kitchen. आज की वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ chicken Kabsa बनाने की रेसिपी। chicken Kabsa एक अरेबियन डिश है जो कि बहुत ही डिलीशियस बनकर तैयार होता है। तो आइए बिना वक्त ज़ाया किए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो कब्सा बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल में दो कप चावल ले लेंगे और ये बासमती राइस है। इसे हमें अच्छी तरह से दो से तीन बार वॉश कर लेना है और वॉश करने के बाद इसे पानी डालकर छोड़ देंगे। पंद्रह से बीस मिनट में अच्छी तरह से फूल जाएंगे। और अब एक पैन में चार से पाँच टेबल स्पून ऑयल डाल देंगे। ऑयल को मीडियम फ्लेम पर गरम कर लेना है अच्छी तरह से। और यहाँ पर हमने दो मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट लिया है, ऑयल में डाल देंगे। और अब प्याज को फ्राई कर लेंगे हल्का सा पिंक कलर आने तक। मीडियम फ्लेम पर इसे फ्राई करना है और तीन से चार मिनट तक इसे फ्राई कर लेंगे जिससे कि प्याज सॉफ्ट हो जाएंगे। तो अब देखिए प्याज फ्राई हो गया है और हल्का सा पिंक कलर इसमें आ गया है। तो अब इसमें छः से सात हरी मिर्च ऐड कर देंगे। और यहाँ पर लिया है दो तेज़ पत्ता, एक जावित्री, एक ब्लैक कार्डमम, छः से सात लौंग, एक दालचीनी का टुकड़ा, चार हरी इलायची, एक टीस्पून कबाब चीनी लिया है। आप इसकी जगह ब्लैक पेपर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक वाद्यान का फूल। अब इन सभी खड़े मसालों को प्याज में ऐड कर देंगे और अब एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर, जिससे इनका फ्लेवर ऑयल में आ जाएगा। और अब इसमें दो टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और इसे भी एक मिनट के लिए भून लेंगे। जो भी इसमें रॉ फ्लेवर होगा वो निकल जाएगा। और अब लिया है हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून भुना हुआ ज़ीरा पाउडर। इन सभी पाउडर्ड मसालों को हम प्याज में डाल देंगे और अच्छी तरह से भून लेंगे। एक मिनट भूनेंगे मीडियम फ्लेम पर। और यहाँ पर दो बड़े साइज़ के टमाटर को चॉपर में डालकर काट लिया है। ये बिल्कुल पेस्ट की तरह बन गया है। आप चाहें तो ग्राइंडर जार में भी डालकर इस तरह का पेस्ट बना सकते हैं। इसमें डाल देना है। अब इसमें हाफ़ टी स्पून नमक ऐड कर देंगे और नमक को मसालों में अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और अब इसे कवर करके पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लेना है। और पाँच मिनट के बाद इसे चेक कर लेते हैं। यहाँ पर ऑयल सेपरेट हो गया है, मसाले अच्छी तरह से पक चुके हैं।
अब इसमें एक कप पानी ऐड करेंगे, वन फोर्थ टीस्पून जायफल का पाउडर ऐड करेंगे और नटमेग पाउडर डालने से इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। जब हम इसमें चिकन डालकर पकाएंगे तो चिकन में भी इसका फ्लेवर आ जाएगा। और यहाँ पर हमने हाफ़ के जी चिकन लिया है। ये बड़े पीसेस हैं चिकन के। इसे अच्छी तरह से वॉश कर लेना है और इन पर डीप कट्स लगा लेना है। और अब चिकन के पीसेस को ग्रेवी में डाल देंगे और ढक कर इसे 10 से 15 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। और इसे पकते हुए 10 मिनट हो गया है तो अब लिड हटा देंगे और चिकन का साइड चेंज कर देंगे। दूसरी तरफ इसे पलट कर पकाएंगे तकरीबन 5 मिनट के लिए। तो अब लिड से इसे कवर कर देंगे और 5 मिनट और पका लेंगे। और इसे टोटल पकने में 15 मिनट का टाइम लगा है। तो अब चिकन अच्छी तरह से गल चुका है, इसे निकाल लेते हैं। और इसमें हमने एक कप पानी का इस्तेमाल किया था चिकन को गलाने के लिए। और कुछ चिकन में से भी पानी रिलीज़ हुआ है, तो जो एक्स्ट्रा पानी है हम उसे जलाकर कम कर लेंगे। और अब ये एक कप के बराबर हो गया है, तो बस इससे ज़्यादा नहीं पकाएंगे। और अब चावल को पकाने के लिए इसमें तीन कप पानी और ऐड कर देंगे। टोटल हमें चार कप पानी का इस्तेमाल करना है। दो कप चावल के लिए चार कप पानी परफेक्ट है। और अब चावलों के लिए दो टीस्पून नमक ऐड कर देंगे और अब मिक्स कर लेते हैं। और अब फ्लेम को हाई कर लेना है और पानी में एक बॉयल आने देंगे। और अब पानी में उबाल आ गया है और जो चावल हमने भीगने के लिए रखा था उसका सारा पानी निकाल कर इसमें ऐड कर देंगे और हल्के हाथों से इसे मिक्स करेंगे जिससे कि चावल टूटने ना पाए। और अब चावल में एक बॉयल आ जाने के बाद फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि पानी ड्राई ना हो जाए। और यहाँ पर एक दूसरा पैन ले लेना है और इसमें थ्री टेबल स्पून घी ऐड कर देंगे। और अब घी गर्म हो गया है तो इसमें 20 से 25 बादाम ऐड करेंगे और इसे एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। तो अब बादाम फ्राई हो गया है। अब इसके बाद 20 से 25 काजू ऐड कर देंगे और काजू को भी एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर। और लास्ट में इसमें 15 से 20 किशमिश ऐड करेंगे। किशमिश डालने के बाद इसे ज़्यादा देर तक फ्राई नहीं करेंगे, क्योंकि अगर इसे ज़्यादा देर तक फ्राई करेंगे तो किशमिश जल जाएंगे। तो अब फ्राई हो चुके हैं, सभी नट्स को निकाल लेंगे।
और अब इसी बचे हुए घी में जो चिकन के पीसेस हैं वो डाल देंगे और तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे, जिससे इन पर एक अच्छा सा कलर आ जाएगा। और अब इसे दूसरी तरफ पलट कर भी फ्राई कर लेंगे। इसे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये ऑलरेडी अच्छी तरह से कुक हो चुके हैं। और अब दोनों चिकन के पीसेस अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं, तो अब निकाल लेंगे। और ये जो घी बच गया है इसको हम छान लेंगे और इसका इस्तेमाल आगे करेंगे। तो यहाँ देखिए चावल का पानी ड्राई हो गया है, तो अब फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे। और यहाँ पर हमने एक टीस्पून फूड कलर लिया है, इसमें डाल देंगे। ये ऑप्शनल है, आप इसे स्किप कर सकते हैं। और अब इस बहुत थोड़े से चावल को निकाल लेंगे, जिसका यूज़ हम गार्निशिंग के वक्त करेंगे। और अब इसके ऊपर थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे जिसे हमने फ्राई कर लिया था। और दोनों चिकन के पीसेस भी डाल देंगे। साथ में जो हमने घी बचाया था इसके ऊपर अप्लाई कर देंगे। इससे चिकन के ऊपर एक शाइन आ जाएगा। और बाकी बचे घी को राइस के ऊपर डाल देंगे। और अब इसे कवर कर देते हैं और सात से आठ मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लेंगे। आठ मिनट के बाद लिड हटा देंगे। फ्लेम को ऑफ़ कर देना है इस वक्त। चावल अब अच्छी तरह से कुक हो चुके हैं और बिल्कुल खिले खिले बनकर तैयार हुए हैं। तो इस तरह से बहुत ही बेहतरीन फ्लेवर वाला chicken Kabsa बनकर तैयार है। तो अब इसे एक सर्विंग डिश में निकाल लेंगे। और जो हमने थोड़े से राइस निकाले थे कलर किए हुए, इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे। और साथ ही इसके ऊपर फ्राइड नट्स और चिकन डाल देंगे। तो इस तरह से बहुत ही लजीज और बेहतरीन टेस्ट वाला chicken Kabsa तैयार है। आप इस ईद में इसे बना सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।